नमस्कार साथियों, ये देख सकते हैं आज मेरे पास morpho का फिंगरप्रिंट है जो कि मोबाइल में सपोर्ट नहीं कर रहा है। तो आप इसे कैसे सपोर्ट करेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले अपना मोबाइल की सेटिंग में जाकर और यहाँ पे ओटीजी ऑन करना है, यानी कि Finger print Capture करता होगा लेकिन फिर भी नहीं काम करता होगा, तो वही मैं सेटिंग बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं ओटीजी यहाँ पे ऑन कर दे रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने प्ले स्टोर पे जाना है, ठीक है ना। और प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, इसका RD Service. ओके, मैं आपको बता रहा हूँ प्ले स्टोर वाला वर्क नहीं करेगा, लेकिन मैं फिर मैं बता रहा हूँ ना, जैसे बता रहा हूँ वैसे करिए। सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाइए और यहाँ पे RD Service इसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिए। ओके, फिर उसके बाद क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। इंस्टॉल कर लेने के बाद इसको रेडी टू यूज करना है, जैसे कि ओपन कर रहे हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे अलाउ अलाउ करके रेडी जैसे ही लिख देगा रेडी टू यूज। उसके बाद क्या करना होगा, अपना एपीएस जो भी सर्विस है उससे आपको चेक करना है कि वर्किंग हो रहा है कि नहीं। तो जैसा कि देख सकते हैं मैं रैपी पे का यूज कर रहा हूँ। फिर यहाँ पे देखिए जैसे ही मैं कैप्चर भी कर लूँगा उसके बाद मेरे पास देखिएगा क्या एरर आएगा, ठीक है। ये देखिए finger print data not capture wrong device type, please check your device type. तो इसको ही सॉल्व करना है प्रॉब्लम को, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होगा, निश्चिंत रहिए, वीडियो पे बने रहिए, कहीं मत जाइएगा। तो जो अभी मैं आपको RD Service इंस्टॉल करवाया हूँ उसको अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल कर देना है। जैसे ही आप इसे अनइंस्टॉल कर देंगे उसके बाद अपने फ़ोन की गूगल में जाना है और आपको RD Service डाउनलोड करने के लिए गूगल पे जाइए और यहाँ पे आपको सर्च मारना है, लिखना है आपको गूगल में आपको morpho RD Service, ठीक है। उसके बाद आपको ऊपर जो वेबसाइट दे रहा है उस पर जाना है और वहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा डाउनलोड का, ठीक है। तो जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे एंड्रॉयड का ऑप्शन आएगा, फिर आपको एंड्रॉयड वाला जो एप्लीकेशन है इसे आप डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप डाउनलोड कर लेंगे तो यह एक जीप फाइल रहेगा। ओके, उसके बाद आपको इसको जीप फाइल को ओपन करना है। तो उसके लिए अपना फाइल मैनेजर खोलना है और डाउनलोड सेक्शन में चले जाना है और ये जो डाउनलोड किया है इस जीप को एक्सट्रैक्ट करना है और फिर आपको एप्लीकेशन वाले फोल्डर में जाना है और यहाँ पे आप नॉट इंस्टॉल वाले पे क्लिक करके ऊपर देखेंगे तो यही एप्लीकेशन था, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। क्योंकि दोस्तों ये वेबसाइट से डाउनलोड किए हैं, प्ले स्टोर वाला वर्किंग नहीं है, इसीलिए मैं आपको वेबसाइट का बता रहा हूँ। फिर इसको आपको ओपन करना है, जैसे मैं पहले वाला में बताया था अलाउ अलाउ करना है, उसके बाद यहाँ पे रेडी टू यूज करवाना है। ओके, तो इसके लिए क्या करना होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही मैं क्लिक किया उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये अलाउ करके ओके कर दिया। फिर आपको RD Service एप्लीकेशन को ओपन करना है जिससे कि ये RD Service successful register register हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टरिंग डिवाइस हो रहा है, थोड़ा देर यहाँ टाइम लेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका ये जैसे ही रजिस्टर सक्सेसफुल हो जाएगा, जैसे कि मैं आपको एंड्रॉयड वाले में बताया था प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद, तो ये वेबसाइट वाली है। ओके, तो थोड़ा देर वेट कर लेना है। जैसे ही आप वेट कर लेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिखाई दे रहा है your device is ready to use. अब चलिए मैं अपना खोलता हूँ रैपी पे का अकाउंट यानी कि एपीएस सर्विस, और मैं अपना बैलेंस चेक करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार उधार पूरा डिटेल क्लिक कर दिया हूँ, डाल दिया हूँ। उसके बाद फिंगरप्रिंट लगाया और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सक्सेसफुल कैप्चर डाटा, यहाँ पे देख सकते हैं मेरा डाटा सक्सेसफुल हो गया और वर्किंग है। और यहाँ पे देख सकते हैं मेरा बैलेंस भी बता देगा, ये देख सकते हैं मेरा आ गया बैलेंस। ओके, तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो जरूर लाइक कर दीजिएगा, कोई दिक्कत होती है तो कमेंट।